पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण ग्वालियर जिले के हालात बिगड़ते जा रहे हैं जिसका जायजा लेने प्रभारी मंत्री तुलसी सिलावर्ट तीन दिवसिये दोरे पर हैं मंत्री द्वारा ग्वालियर पहुँच कर जिले का लेक्टरेट में बार नेंद्र कींद का जायजा लिया गया मंत्री ने बार को देखते हुए बिजली शिकायत कख्ष शुरू करने के निर्देश दे दिये हैं तो वहीं बार प्रभावित इलाकों में बिजली सप्लाई दुरुष्ट करने को कहा है जानकारी मताबिक मंत्री सिलावट आजजिले के बार प्रभावित लोगों से मुलाकात करेंगे इस बीच मीडिया से हुई बाचीत में अपने उपर पूर मंत्री अनूप मिश्रा द्वारा लगाए गए लापरवाही और बाड की वजह के सवाल को दरकिनार करते हुए कहा कि मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है आपको बता दूँ के मिश्रा ने प्रशाशन एवं प्रभारी मंत्री की लापरवाही को बाड की बजह बताते हुए आरोप लगाए हैं अधिवरस्ती हो रही है और किसी पर पूरी सरकार मुक्षवंति स्वेयम प्रति दिन लोगा समिच्छा लेना कल भी हुए बेटा अभी भी आज सुबह भी अभी और मुक्षवंति स्वेयम आके देखके गाए हैं और उस्ते ही उचार कर रहे हैं वो मेरे संज्ञान में नहीं है टाइम एट मदब्रिदेश के लिए गौालियर्स से अभेशर्मा की रिपोर्ट पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण गौालियर्स लेके हालाद बिगड़ते जा रहे हैं जिसका जायजा लेने प्रभारी मंत्री तुलसी सिलावट तीन दिवसिये दोरे पर हैं मंत्री द्वारा गौालियर्स पहुँच कर जिलेक अलेक्टरेट में बार नियंद्र कीन्द का जायजा लिया गया मंत्री ने बार को देखते हुए बिजली शिकायत कक्ष शुरू करने के निर्देश दे दिये हैं तो वहीं बार प्रभावित इलाकों में बिजली सप्लाई दुरुष्ट करने को कहा है जानकारी मुताबिक मंत्री सिलावट आजजले के बार प्रभावित लोगों से मुलाकात करेंगे इस बीच मेडिया से हुई बाचीत में अपने उपर पूर्भ मंत्री अनूप मिश्रा द्वारा लगाए गए लापरवाही और बार की वजह के सवाल को दर्किनार करते हुए कहा कि मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है आपको बता दूँ कि मिश्रा ने प्रशाशन और प्रभारी मंत्री की लापरवाही को बाड की बजह बताते हुए आरोप लगाए है अधीव रस्ती हो रही है और इसी पर पूरी सरकार मुख्वंति स्वेयम प्रती दिन बहुत समिच्छा लेना है कल भी हुई बठा अभी भी आज सुबह भी हुई अभी और मुख्वंति स्वेयम आके देखके गाए हैं और उस्ते ही इचार कर रहे हैं वो मेरे संजान में नहीं है टाइम हीट मदप्रिदेश के लिए गौालियर से अभै शर्मा की रिपोर्ट